नमस्कार्ण आदर सिक्षम संस्वान जुद्धू तुरस में चली और हैं क्लाशनी बच्छांट का स्वाइद दें बच्छांट पढ़ने जाने बच्छांट तिक्ट्या विसी बर्यावरिश में पार्ट आण जिसका आज हम पढ़ रहें तीसरा बाग पहले बाग में हमने बढ़ा था जल्द की कमी को दूर करना दूसरे बाग में हमने बढ़ा था जल्द के दूरुप्यों को रोखना आज हम पढ़ रहें जल्द का संग्रे करना कैसे हम जल्द को एकटा कर सकते हैं क्यों कि हमारे जो जल होता है वो हमारी जानी जीवन में बहुत ही उती होगी है, बहुत ही काम कारें तो इससे अगर हमारे जल काम दुरुप्यों करेंगे, उसको बस करेंगे, उसको खराब करेंगे तो आदी पाल समय ऐसा आएगा कि हमारे पास जल बच्चे जाएगी जलती कमी हो जाएगी तो देखो मचों इसी तरह जलता समय करने के लिए लोग पारिस का पानी इखटा पैटने के लिए आंगर में गड़ा बैंदा पर बसके पका करते हैं आपने इस समय देखा अपर को हमारे सब के अगर में वह देजिक तांका आये हैं तो उसाव से और लेक्षियान है कड़ा बदाते हैं उसे पका कटे हैं सिमेंट से और फिर उसकी जो संबू होते हैं वह भी ढखते हैं जटकर जो छटता पानी होता है वो पाइक कानी से उस ता तो देखो जो वारिस पानी पे दोबरार यहां से आरत करिया जाता है अगर जादा हो इकटा हो तो हम इस पानी को साल पर तक पीने के लिए अपने योगिया उप्योग में लेते हैं और बीने के लिए बना सकते हैं और और देने कारें हम अपने इस पानी को पीनी के लिए लिए लेकर और काम में ले सकते हैं तो जैसे पत्रा देखो जैसे नाटा बलें पर हमने जल्चा संत्रें किया उसी तरह से जहां पर भाडिस्ताओं होती हैं और दूर दूर तो भी लोग पानी लाने जाते हैं वहां फिर भी एक ऐसी नवत्था हो एक बहुत बढ़ा टाका बन जाए और जो गाउना पानी होता है वायसा पानी होता है वो उस नाटी में इकटा हो जाए बहुत बड़ा नाटा बने और उसमें इकटा हो जाए तो गाहों में भी पीने की पानी की जो समस्या होती है वो खत्म हो जाती है तो बचो हमें सब को हम सब को भी ऐसा करना चाहिए पानी का पानी का बचा और हम पानी को कैसे नोख सकते हैं तो यह सब हमें उपाई करने चाहिए क्यों क्यूं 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 क्यूं